Hi friends, welcome to your channel You number 1। Friends, जिंदगी में सभी का एक सपना होता है। इंडिया में ज्यादातर लोग चाहते हैं कि वो बड़े होकर इंजीनियर, डॉक्टर, क्रिकेटर या ऑफिसर बने, जिससे उनको सभी इंसान रिस्पेक्ट करे। और मुझे पता है ये आपका भी सपना है। तो अगर आपका सपना है अच्छा रिस्पेक्ट जॉब और पैसा, तो मेरा इस वीडियो को जरूर देखें। फ्रेंड्स, अगर आपको एक सम्मानीय जॉब चाहिए तो आप एडवोकेट यानी वकील बन सकते हैं। वकील यानी लॉयर अपने आप में एक बहुत बड़ी पोस्ट है। वकील कानून का मसीहा होता है, यानी अगर कोई आदमी कानूनी प्रॉब्लम में पड़ती है तो उसे सबसे पहले किसी वकील का सलाह लेना पड़ती है। तो आप सोच सकते हैं इस प्रोफेशन कितना अच्छा करियर है आपके लिए। इसमें नाम, पैसा, इज्जत, रुतबा वो सब कुछ है जो एक आदमी और आजकल एक और आदमी चाहते हैं। तो आज आप लोगों को बताएंगे एडवोकेट यानी एलएलबी कोर्स करने के लिए इसका educational qualification, course type, course duration, best colleges and course पूरा करने के बाद इसका Salary कितना होता है, कहाँ जॉब मिल सकता है और कैसे एक अच्छा वकील बन सकते हैं। क्योंकि आजकल वकील तो बहुत है, बट एक अच्छा यानी बड़ा वकील बनना ही सबका एम होना चाहिए। एक सफल वकील बनने के बाद ही आप खुद को वकील कह सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, एलएलबी डिग्री लेने के लिए आपको मिनिमम 12th पास होना जरूरी है, वो भी 50% मार्क्स के साथ। और अगर आप चाहे तो ग्रेजुएशन के बाद भी एलएलबी कोर्स कर सकते हैं। फ्रेंड्स, एलएलबी कोर्स बेसिकली 2 टाइप्स में किया जा सकता है। फर्स्ट अंडर ग्रेजुएट कोर्स यानी इंटीग्रेटेड लॉ कोर्स। इस कोर्स को करने के लिए आपको 12th पास होना जरूरी है, वो भी 50% मार्क के साथ। एंड सेकंड है आफ्टर ग्रेजुएशन कोर्स यानी एलएलबी कोर्स, जो आप ग्रेजुएशन के बाद भी कर सकते हैं और इसके लिए भी आपको 50% मार्क्स चाहिए। फ्रेंड्स, अगर आप 12th पास के बाद एलएलबी डिग्री लेना चाहते हैं तो इसके लिए इसका कोर्स ड्यूरेशन है 5 इयर्स। जहां पर अगर आप ग्रेजुएशन के बाद एलएलबी कोर्स करना चाहते हैं तो इसका कोर्स ड्यूरेशन है 3 इयर्स।
फ्रेंड्स, इंटीग्रेटेड LLB course यानी 12th पास के बाद अगर आप LLB course करना चाहते हैं तो आपका मैक्सिमम एज होना चाहिए 20 इयर्स। और अगर आप ग्रेजुएशन के बाद LLB degree लेना चाहते हैं तो कोई भी एज लिमिट नहीं है। फ्रेंड्स, लॉ College में एडमिशन लेने के लिए आपको 12th या ग्रेजुएशन के बाद CLAT यानी कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट देना पड़ता है। लॉ College में एडमिशन लेने के लिए CLAT सबसे ज्यादा पॉपुलर एंट्रेंस एग्जाम है। इसके अलावा आप चाहे तो AILET entrance test, LSAT entrance test and AMU law entrance test आप दे सकते हैं। National Law School of India University, Bangalore, Faculty of Law, University of Delhi, NALSAR University of Law, Hyderabad, the West Bengal National University of Juridical Sciences, Kolkata, and the National Law Institute University, Bhopal. ऐसे ही बहुत सारे Indian top colleges and university है हमारे इंडिया में, जिसका लिंक आपको मेरा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, एक अच्छा वकील बनने के लिए आपको LLB degree पाने के बाद इंटर्नशिप करना चाहिए। इंटर्नशिप करने के बाद आपको किसी भी स्टेट बार काउंसिल में जाकर अपने आप को एनरोल करना जरूरी है। और एनरोल करने के बाद आपको ऑल इंडिया बार काउंसिलिंग को क्लियर करना होता है। और इसको क्लियर करने के बाद आपको एक प्रैक्टिस सर्टिफिकेट मिलता है, जिसको 5 साल के बाद रिन्यूअल भी करना पड़ती है। और ऐसे ही कंप्लीट होता है आपका LLB का फुल कोर्स। और फ्रेंड्स, अगर आप चाहे तो ये सब ना करके सिर्फ LLB degree को लेकर भी जॉब कर सकते हैं। फ्रेंड्स, LLB course fees विभिन्न College में भिन्न भिन्न होता है। अनुमानिक 30,000 से 50,000 होता है गवर्नमेंट College में। बट अगर आप प्राइवेट College में LLB course करते हैं तो वहां पर इसका Fees होता है 2.5 लाख से 10 लाख तक। और आपको बता दें, बहुत सारे LLB college में 12th और ग्रेजुएशन का मार्क्स का परसेंटेज भी कम लगता है। और कुछ College तो डायरेक्ट एडमिशन भी लेता है। और भी ज्यादा जानकारी के लिए मेरा ईमेल आईडी पे मेल कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, LLB course एक मिनिमम क्वालिफिकेशन है एक वकील बनने के लिए। LLB degree लेने के बाद आप चाहे तो PG law course भी कर सकते हैं और इसके अलावा भी MBL master of business law, LLM masters of law and PG diploma course भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, लॉ डिग्री पाने के बाद वैसे तो आप बहुत जगह पर जॉब कर सकते हैं, बट मेरा मानना है सबसे पहले आपको बड़े वकील के पास जाकर जॉब करना चाहिए, जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और फिर एक्सपीरियंस के बाद आपको बहुत सारे जगह पर जॉब ऐसे ही मिल जाएगा। जैसे आप चाहे तो corporative firms, law institution, legal consultancy, law enforcement agency and law का प्रोफेसर और अदर्स कंपनी में भी आपको जॉब मिल सकते हैं। और इसके बाद धीरे धीरे legal adviser, corporate lawyer, government lawyer, corporate event associate and associate advocate, ऐसे ही बड़े बड़े ऑफिसर भी बन सकते हैं। फ्रेंड्स, पहले तो आपको 10 से 15,000 मिलेगा, बट एक्सपीरियंस होने के बाद Salary इंक्रीज होगा। और अगर आपको पहले ही गवर्नमेंट जॉब मिलता है तो आपका Salary 50,000 हो सकते हैं। और फ्रेंड्स, आपको पता ही है, एक अच्छे वकील बनने के बाद आप लाख नहीं करोड़ों भी इनकम कर सकते हैं। बट एक अच्छा वकील यानी लॉ डिग्री पढ़ने से पहले आप खुद को पहचानिए। एक अच्छा वकील बनने के लिए दिमाग हमेशा सक्रिय होना जरूरी है, बोलने में माहिर होना चाहिए, सोचने और समझाने का क्षमता होना चाहिए, शार्प मेमोरी होना चाहिए एंड मुश्किलों का सामना हिम्मत से करने वाला होना चाहिए। ये सारे पावर के साथ साथ अगर आपका चाहत और आपका ड्रीम है वकील यानी एक एडवोकेट बनने का, तो ही आप एक अच्छा एडवोकेट बन पाएंगे। और एक बात फ्रेंड्स, इतना अच्छा रिस्पेक्टफुल जॉब के लिए यानी वकील बनने के लिए आपको साइंस, आर्ट्स या कॉमर्स का जरूरत नहीं है। आप चाहे तो कोई भी ट्रेड से निकलकर इस कोर्स को कर सकते हैं। सो दिमाग से मेहनत कीजिए और एक अच्छा वकील बनने का कोशिश कीजिए। मेरा मानना है अगर आप दिल से और दिमाग से कोशिश करते हैं तो आप भी एक दिन ना एक दिन एक अच्छा वकील बन पाएंगे। बट सबसे पहले आप खुद को पहचानिए, कौन सा कोर्स आपके लिए है उसको ढूंढिए। तो friends, how to become a advocate इस वीडियो में आज इतना ही। अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलिए। एंड बेस्ट ऑफ लक और thank you for watching.